वाइरस इन दुनों खूप चर्चा में हैं पर क्या आप जानते हैं यह वाइरस दुन्या में कैसे वजूद में आएं किसने कैसे इसकी खोच की इन्ही सवालों के जवाब हम इस वीडियो में आपको देंगे Welcome to the History Basket Virus basically protein के दिवाल से घिरे होते हैं जिनके अंदर RNA या DNA होता है यह इतने छोटे होते हैं कि अगर किसी बैक्टीरिया के पास आखें हो भी तो नहीं देख सकते इनका size 0.1 micron से 4 micron तक होता है एक micron एक मीटर का 10 लाखवा हिस्सा होता है मतलब यह कि अगर हम एक मीटर को 10 लाख हिस्से में बाटे तो एक हिस्सा 1 micron कहलाएगा हमारे बालों की मोटाई 50 से 70 micron तक होती है वाइरसस इतने खतरनाक होते हैं कि यह बैक्टीरिया तक को भी infected कर सकते हैं वाइरस के जन्म से जुड़ी scientist की दो परिकलपनाय मौजूद हैं पहला छोटे वाइरस बैक्टीरिया के सेल कोशिका से जन्मे है और दूसरा बड़े वाइरस किसी परजीवी कोशिका सेल में मौजूद थे और समय के साथ यह अलग रहकर प्रजनन और रहना सीख लिया यह तो बात हो गई वाइरस कैसे वजूद में आए अब हम बढ़ते हैं वाइरस की खोज की दिल्चस्प कहानी की ओर बात है सन 1886 या उससे पहले की यूरोप और रूस के किसान तबैकू या तंबाकू के पत्तियों में होने वाली मुजैक बिमारी से परिशान थे इन पत् हमारी पर कई साइंटिस्ट रिसर्च कर रहे थे जिनमें रूसी साइंटिस्ट दिमित्री इवनोस्की ने 1892 में तंबाकू के मुजैक रोक से संक्रमित पत्ती का रस या अर्क चेंबर लैंड पास्चर फिल्टर में गुजारा चेंबर लैंड पास्चर फिल्टर एक चीनी तरह के बैक्टीरिया अलग हो जाते थे और प्राप्ट लिक्विड इंफेक्टेट फ्री होता था तो जाहिर है इवानौस्की द्वारा गुजारे इंफेक्टेट तंबाको के पत्ती के रस के साथ ऐसा होना चाहिए था पर गुआ नहीं इवानौस्की ने जब फिल्टर से बुजारे हुए रस को स्वस्थ पत्ती पर रगड़ा तो स्वस्थ पत्ती भी इंफेक्टेड हो गई जिससे यह साफ था कि रस में बैक्टीरिया के अलावा कुछ और था इस पर इवानौस्की ने सुझाओ दिया कि इंफेक्शन बैक्टीरिया द्वारा उत्पन एक स्पाई और ज्यादा मार्टिनस ने रिसर्च करने पर बताया किया इंफेक्शन बाइरस दारा हो रहा है यह नाम उन्होंने लैटिन वर्ल्ड से लिया जिसका मतलब था सिम्ली फ्ल्यूड तो इस तरह दुनिया को पहले वाइरस तबैक्टू मोजैक वाइरस से पहचान हो आस पास यलो फीबर ने फैलना शुरू किया शुरुआत में या बिमारी अफ्रीका में फैली पर उस समय दास प्रता के तहट अफ्रीका से अमरीका आये दासों से मच्छरों के दोरा या बिमारी फैल गई